काली कौन है? काली? देवी काली? काली मुसीबत हैं वो महिला, वो बहुत भयंकर महिला है वैसी महिला को संभालने के लिए आपको एक अलग तरह कहुनर चाहिए क्योंकि भारत में विशेश रूप से विभिन्न देवताओं और देवियों का स्रिजन किया गया है वैसे तो ये असी मितूर्जा है पर कुछ ऐसे प्राणी जो बखान करने के बज़ाए कुछ देश्यों के लिए इसका उप्योग करना चाहते थे और जब उनमें चेतना की एक खास थिती थी तब उन्होंने कुछ रूपों का स्रिजन किया कुछ सुखद, कुछ प्रचंड, कुछ दूसरी तरह के ताकि उनका उप्योग आपके जीवन के अलग-अलग आयामों के लिए किया जा सके ये ऐसे हैं, शिक्षा-शिक्षा ही है लेकिन अब शिक्षा की कई सारी शाखाएं हैं, है ना? जो अच्छे से स्थापित हैं वरना एक समय था जब शिक्षा का मतलब था कि सभी हर चीज सीखते थे अब हर चीज के विशेशग्य होते हैं, है ना? इस तरह उन्होंने अलग-अलग तरीकों से उर्जा बनाई ताकि ये उर्जा विभिन लोगों के लिए अलग-अलग तरीकों से उपलब्ध हो सके क्योंकि उन्हें अपने जीवन के कुछ पहलूँ के लिए इसकी जरूरत होती थी काली बहुत प्रचंड है कई मायनों में दूसरे रूपों की तुलना में उन तक आसानी से पहुँचा जा सकता है काफी आसानी से पहुँचा जा सकता है लेकिन साथ ही वो बहुत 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 प्रचंड है जब आप किसी प्रचंड रूप को आमंतरित करते हैं और अगर आप उन्हें संभालना नहीं जानते, तो वो आपको चोड़ दे सकते हैं, कुछ और भी हैं, जो और भी ज्यादा प्रचंड हैं, भयानक हैं, लेकिन उन सभी का एक उद्देश्य होता है, ये सब अतीत में कुछ योगियों द्वारा बनाए गए हैं, उन्हें एक र रिक्ता बन सकते हैं, काली बस एक देवी नहीं है जिन में आप विश्वास करें, वो आपके सामने चल सकती हैं, क्योंकि एक बार जब आप उनके लिए जरूरी उर्जा शरीर बना लेते हैं, तो अब अगर आप चाहें तो इसके उपर एक भौतिक शरीर भी बना सकते हैं, उदारण के लिए मैं कहरा था कि ध्यान लिंग एक सर्वोच किस्म के प्राणी का उर्जा शरीर है, सिधान्त रूप से ये संभव है कि अगर हम चाहें तो उसके लिए एक भौतिक शरीर बना सकते हैं, सिधान्त रूप से ये संभव है, इसमें बहुत अधिक कारे करना और ये अंत में किसी लाब का नहीं होगा, एक और इंसान बनाने का क्या तुक है, जिस तरह से मैं हूँ, उसे आपके द्वारा अभी अनुभव न करने का एक मात्र कारण है कि मैं एक भौतिक शरीर में हूँ और आपकी तरह बोलता हूँ और आपकी तरह चीजें करता अगर मैं किसी और रूप में होता, तो लोगों के लिए बहुत आसान होता, क्योंकि तब आपको नहीं दिखता, जब आप किसी को इनसान के रूप में देखते हैं, तो उसे आपके तरकिक तरीकों में फिट होना होता है, है ना? अगर वो आपके तर्क में फिट नहीं होता तो आप उसे आत्मग्यानी के रूप में नहीं देखेंगे आप उसे पागल मानेंगे तो बहुत एक शरीर बनाने का कोई फाइदा नहीं है पर काली उस उर्जा का एक आयाम है ध्यानलिंग में सबी आयाम शामिल है तो ये एक अलग चीज है पर काली एक खास आयाम है उन्होंने काली को बना कर खुला छोड़ दिया तो उन्हें कुछ स्थानों पर कुछ खास तरीकों से प्रतिष्ठित किया गया है कोई भी उन तक पहुँच सकता है वो अस्तित्तों में वाकई शक्तिशाली ताकत है और सिर्फ काली ही नहीं दूसरी भी है डाकिनी, राकिनी, लंकिनी बहुत सी है जो सभी योगिक परमपरा का हिस्सा थी लेकिन आम तोर पर हम उन जगाओं में लोगों के साथ नहीं जाते क्योंकि ज्यादतर लोगों के लिए ऐसी चीजें जरूरी नहीं है ये सिर्फ उनके लिए है जो दुनिया के साथ कुछ चीजें करना चाहते है उन्हें ये चीजें जानने की जरूरत होती है दूसरे लोग जो सिर्फ आपकी मुक्ति चाहते है उन्हें ऐसी चीजों पर विश्वास करने की जरूरत भी नहीं है उन्हें ऐसी जगाओं में घुसने की जरूरत भी नहीं है क्योंकि इसमें बहुत जटलताएं है ये स्रिष्टी करता की भूमिका करने की कोशिश करने जैसा है इसमें बहुत अधिक जटलताएं है